नमस्कार दोस्तों, आप सबका kanpa education academy में स्वागत है। अपने इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को एनालाइज करेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, और ये है दोस्तों हमारा topic comprehensive integrated border management system, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम CIBMS कहेंगे। ये एक बॉर्डर को सर्वाइलेंस करने वाला सिस्टम है जो बांग्लादेश के बॉर्डर पर इंडिया के BSF ने बनाया है। तो इसी में कुछ रिसेंटली मॉडर्नाइजेशन हुआ है। हमें जानना है कि वो रिसेंटली मॉडर्नाइजेशन क्या है और साथ ही साथ CIBMS system जो है वो वर्क किस तरीके से करता है। तो सब कुछ जानेंगे अपने इस वीडियो में। इस वीडियो को एंड तक देखिए। Then let's begin our topic of today. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि फेसबुक पर भी आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी इनवाइट कीजिए इस पेज को लाइक करने के लिए। यहाँ पर हम डेली MCQs बनाते हैं और अपने कोर्स के रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस होते हैं या अपडेट्स होती है उसको वहाँ पर अनाउंस करते हैं। तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस जो होंगे वो इस तरीके से बनाए जाते हैं जो आपके कंसेप्ट क्लेरिफिकेशन में हेल्प करते हैं और हर तरीके के गवर्नमेंट जॉब को प्रिपेयर करने में वो क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों रिसेंटली ये जो रिपोर्ट है वो द हिंदू में आई थी और ये रिपोर्ट है 4 नवंबर 2019 की। इसमें CIBMS का जिक्र हुआ था और इसमें जो रिसेंटली मॉडर्नाइजेशन हुए हैं उनके बारे में भी बताया गया था। वो शायद रिपोर्ट आपको समझ में ना आई होगी, इसीलिए इस रिपोर्ट को हम यहाँ पर ठीक से एनालाइज करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि BSF अब जो है एक्चुअली काफ़ी एक तरीके से काबिल बन चुका है अर्थ, वाटर और एयर को ट्रैक करने के लिए बांग्लादेश बॉर्डर के अलोंग। तो आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि जो CIBMS system है वो बांग्लादेश बॉर्डर के अलोंग है। आइए अब CIBMS के बारे में ठीक से स्टडी कर लेते हैं। साथ ही साथ उससे पहले हमें ये समझना होगा कि बांग्लादेश के बॉर्डर के अलोंग CIBMS इतना ज़रूरी क्यों है। तो आइए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि CIBMS का होना वहाँ ज़रूरी क्यों है। तो दोस्तों आपको कुछ जनरल नॉलेज होना चाहिए बांग्लादेश और इंडिया के बॉर्डर के अलोंग। तो 5 स्टेट्स हैं हमारी, आसाम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा एंड वेस्ट बंगाल, जो बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर करती है। आप देख सकते हैं इस मैप में ये हमारा बांग्लादेश हो गया यहाँ तक। उसके बाद से जो आसाम है वो 2 पॉइंट पर एक तरीके से बांग्लादेश को टच करता है। एक तो हमारा ये वाला पॉइंट हो गया मेघालय के ऊपर और एक जो है मेघालय के नीचे से भी यहाँ से टच करता है बांग्लादेश के बॉर्डर को। यहाँ पर दोस्तों आसाम, वेस्ट बंगाल और उसके बाद से मेघालय, ये जो है एक तरीके से ब्लू लाइन में जो दिख रही है ये सारी चीज़ें, ये हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर है जो मेघालय से ऊपर यानी आसाम से होते हुए बांग्लादेश में एंटर करती है। और यहाँ पर दोस्तों ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो एक तरीके से ब्रह्मपुत्र नदी है वो मेघालय के ऊपर है, आसाम से होती हुई बांग्लादेश में जाती है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पर हमारा त्रिपुरा और मिजोरम आ जाते हैं, यहाँ पर त्रिपुरा और यहाँ पर मिजोरम आ जाते हैं, जो एक तरीके से बांग्लादेश के बॉर्डर को टच करते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ का ज्योग्राफिकल लोकेशन। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पर ये देखिए जो ब्रह्मपुत्रा रिवर फ्लो करती है बांग्लादेश से, आसाम के धुबरी सेक्टर से होकर जाती है। ये एक्चुअली यहाँ पर निगरानी कर पाना सबसे ज़्यादा मुश्किल काम होता है। बारिश के समय में ये काम और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर रिवर जो है एक तरीके से अपने आप को डिस्प्लेस करती रहती है, यानी अपनी जो जगह है, अपना जो रूट है उसको चेंज करती रहती है। और उसके अलावा वहाँ पर कोई भी ऑन the foot surveillance नहीं कर सकता, यानी मैनुअली सर्वाइलेंस उसका हो पाना पॉसिबल नहीं है। बिना बोट के तो वहाँ पर कोई जा भी नहीं सकता। इसीलिए इन सारी जगह पर एक्चुअली सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना एक चैलेंजिंग टास्क होता है। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो बांग्लादेश के बॉर्डर के अलोंग जो एरिया है वहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना, बॉर्डर मैनेजमेंट करना कितना डिफिकल्ट काम है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर चैलेंजेस हैं कि इलीगल माइग्रेशन यहीं से होती है, स्मगलिंग जो होती है यहीं से होती है। उसके अलावा trans border movement of insurgents, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर पाई जाती है होते हुए। उसके बाद से दोस्तों स्मगलिंग जो होता है ये रात में किया जाता है ब्लाइंड स्पॉट्स के थ्रू, जहां जिन एरियाज को मॉनिटर करना एक्चुअली में डिफिकल्ट होता है। तो ये स्मगलर्स को भी पता होता है कि कहां पर जो है बीएसएफ उनको नहीं पकड़ पाएगी और उसी के अकॉर्डिंग वो अपनी प्लानिंग करते हैं। तो यहाँ का जो एरिया है ज्योग्राफिकली काफ़ी डिफ़िकल्ट टेरेन है इसकी, और इसी वजह से यहाँ पर सर्वाइलेंस कर पाना मुश्किल है। तो मैनुअली सर्वाइलेंस को रिप्लेस करने के लिए ही यहाँ पर हमें comprehensive integrated border management system की ज़रूरत है, जो कि एक काफ़ी हाई टेक सॉल्यूशन है बॉर्डर सिक्योरिटी के प्रॉब्लम्स के लिए। अब हम दोस्तों अपने नेक्स्ट स्लाइड में यही जानेंगे कि किस तरीके से comprehensive integrated border management system काम करता है। तो दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करेंगे बेसिक जानकारी से। CIBMS का जो मेन पर्पज़ है वो यही है कि जो मैनुअल सर्वाइलेंस होती है, यानी जो पेट्रोलिंग के थ्रू और जो मैनुअल सर्वाइलेंस होती है इंटरनेशनल बॉर्डर के अलोंग, उसको इलेक्ट्रॉनिक सर्वाइलेंस से बदल देना, यानी रिप्लेस कर देना, यानी इलेक्ट्रॉनिक सर्वाइलेंस को प्रमोट करना। और उसके बाद से जो बीएसएफ पर्सनल हैं उनको क्विक रिएक्शन टीम की तरह एक्चुअली तैयार करना और उनके डिटेक्शन और इंटरसेप्शन कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाना। उसके बाद से दोस्तों जो CIBMS project है उसमें कुछ दूसरे फैक्टर्स भी इंक्लूड किए गए हैं, जैसे कि पावर बैकअप। अब ज़रूरी है कि जहां पर इलेक्ट्रॉनिक सर्वाइलेंस हो रही है वहां पर पावर की ज़रूरत पड़ेगी हमें, यानी बिजली की ज़रूरत पड़ेगी ही। उसके बाद से बीएसएफ को ट्रेंड भी करना होगा हमें, ताकि वो सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल समझ सके जो CIBMS में होती है। और उसके बाद से दोस्तों इक्विपमेंट्स के मेंटेनेंस का भी जो काम है वो भी CIBMS project में इंक्लूड किया गया है। तो सिर्फ बॉर्डर का सर्वाइलेंस ना हो करके जो बॉर्डर के सर्वाइलेंस में दूसरे फैक्टर्स की ज़रूरत होती है, जैसे पावर की, तो पावर के लिए वहाँ पर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना भी CIBMS project में आता है। BSF को ट्रेंड करना, CIBMS के सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स को समझना, वो भी इसी में आता है। और उसके बाद से इक्विपमेंट्स की मरम्मत कराना, रिपेयरिंग या मेंटेनेंस कराने का काम भी CIBMS project के अंदर में आता है। अब दोस्तों ये देखते हैं कि CIBMS काम किस तरीके से करता है। तो दोस्तों आइए समझ लेते हैं कि CIBMS का मैकेनिज्म क्या है काम करने का। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, ये चार इंपॉर्टेंट काम करता है CIBMS। जो CIBMS है वो सबसे पहले डिटेक्शन का काम करता है, यानी डिटेक्शन के तौर पे वो इंसर्जेंसी को चेक करता है, फाइंड आउट करता है। उसके बाद से आइडेंटिफिकेशन करता है कि एक्चुअली में वो चीज़ क्या है, और उसके बाद से रिस्पॉन्स करता है और न्यूट्रलाइजेशन करता है। ये चारों के चारों काम करने के लिए उसमें इम्पॉर्टेंट डिवाइसेस का ये एक तरीके से अरेंजमेंट है। CIBMS में तीन इंपॉर्टेंट कैटेगरी के डिवाइसेस होते हैं। New hi tech surveillance devices होते हैं। ये डिवाइसेस दोस्तों डिटेक्शन और आइडेंटिफिकेशन के लिए काम करते हैं। उसके बाद से दोस्तों efficient and dedicated communication network होता है और उसके बाद से कमांड एंड कंट्रोल सेंटर होता है। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर भी रिस्पॉन्स और न्यूट्रलाइजेशन के काम आता है। जैसे कि मान लीजिए कोई एनिमी है या कोई इंसर्जेंस है, उसको न्यूट्रलाइज करना है या फिर उसको एक तरीके से रिस्पॉन्स करना है, किस तरीके का रिस्पॉन्स करना है, यानी ये सारा जो काम करने के लिए है कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो दो इम्पॉर्टेंट जो हो गए एक तरीके से। पहला हमारा कंपोनेंट का जो कैटेगराइजेशन हो गया, ये ऊपर के दो काम करने के लिए यानी आइडेंटिफिकेशन और डिटेक्शन करने के लिए है। और उसके बाद से दोस्तों जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है वो हमारा रिस्पॉन्स के लिए है और न्यूट्रलाइजेशन के लिए है। उसके बाद से दोस्तों एक जो बीच का कंपोनेंट है हमारा ये वाला efficient and dedicated communication network, ये दोस्तों इन दोनों को कनेक्ट करता है, new hi tech surveillance devices को और कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को। इन दोनों को कनेक्ट करने की जो बीच की एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो नेटवर्क है, वो ये है। यहाँ पर दोस्तों इन तीनों डिवाइसेस में एक तरीके से ये तीनों अरेंजमेंट में काफ़ी सारे दूसरे डिवाइसेस को इन्वॉल्व किया गया है, अलग अलग तरीके से डिटेक्शन करने के लिए, आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, अलग अलग तरीके से रिस्पॉन्स या फिर न्यूट्रलाइजेशन करने के लिए। तो दोनों ही डिवाइसेस में काफ़ी सारे सेट ऑफ डिवाइसेस हैं। और यहाँ पर दोस्तों ये जो efficient and dedicated communication network है, इसमें नेटवर्क को स्टैब्लिश करने वाले डिवाइसेस काफ़ी सारे हैं और उसके अलावा जो ऑप्टिकल फाइबर केबल चाहिए होता है, वो सारी चीज़ें हैं, इनको भी हम देखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या होता है, सबसे पहले कोई अगर मान लीजिए कि बॉर्डर मैनेजमेंट का जो सर्वाइलेंस का सिस्टम है CIBMS के, उसके अंदर में कोई आ जाता है, तो सबसे पहले हमारा न्यू हाईटेक सर्वाइलेंस device उसको आइडेंटिफाई करेगा, उसको डिटेक्ट करेगा कि वो उसकी लोकेशन कहाँ है, उसको आइडेंटिफाई करेगा कि एक्चुअली में वो चीज़ क्या है। उसके बाद से लोकेशन और वो चीज़ क्या है, डिटेक्शन और आइडेंटिफिकेशन होने के बाद efficient and dedicated communication network system होता है जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर तक ये इंफॉर्मेशन जो new hi tech surveillance device जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है उसको यहाँ तक भेजने का काम करता है। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में एक्चुअली ऑफिसर्स होते हैं और मिलिट्री के हमारे लोग होते हैं, वो यहाँ पर चेक करते हैं और देखते हैं कि ये जो डाटा उनको मिला है new hi tech surveillance devices की वजह से, यानी डिटेक्शन और आइडेंटिफिकेशन का, उसके अकॉर्डिंग उनको क्या रिस्पॉन्स देना है या फिर उसको न्यूट्रलाइज करना है। अगर कोई एनिमी होगा तो उसको न्यूट्रलाइज करेंगे या फिर कोई कैटल या दूसरी चीज़ें आ जाती है तो उस हिसाब से उसको रिस्पॉन्स किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लेने का काम उनका होता है। अब दोस्तों ये जो तीन इंपॉर्टेंट डिवाइसेस के सेट हैं उनमें काफ़ी सारे एक्चुअली यहाँ पर इन डिवाइसेस के अंदर में ही काफ़ी सारे डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाता है। न्यू हाईटेक सर्वाइलेंस डिवाइसेस में काफ़ी सारे डिवाइसेस होते हैं, efficient and dedicated communication network में काफ़ी सारे डिवाइसेस होते हैं और उसके बाद से सेम जो है कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में। एक दोस्तों आपको इम्पॉर्टेंट बात बता दूं, जो CIBMS है ये सिस्टम डिटेक्शन और आइडेंटिफिकेशन का काम तो काफ़ी अच्छे से करता है, यानी new hi tech surveillance system में कोई ज़्यादा कमी नहीं है। Efficient and dedicated communication network जो यानी इस इंफॉर्मेशन को कमांड एंड कंट्रोल सेंटर तक पहुंचाने का काम करता है, उसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। लेकिन रिस्पॉन्स और न्यूट्रलाइजेशन वाले जो दो टास्क हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी आती है, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा खासा ह्यूमन इंटरवेंशन चाहिए, यानी हमारा अगर रिस्पॉन्स और न्यूट्रलाइजेशन वाला काम सही हो इसके लिए हमें काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स चाहिए BSF में। और यहीं पर क्या होता है कि जब ट्रेनिंग अच्छे से नहीं हुई होती तो हमें डिज़ायर्ड आउटकम्स नहीं मिल पाते। तो दोस्तों अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि तीनों जो हैं एक तरीके से कंपोनेंट्स हैं उस डिवाइस के CIBMS के, तो उनमें तीनों कैटेगराइजेशन में अलग अलग डिवाइसेस हैं। जैसे कि new hi tech surveillance devices में सेंसर्स आ जाते हैं, डिटेक्टर्स आ जाते हैं, कैमराज आ जाते हैं, ग्राउंड बेस्ड रडार सिस्टम आ जाता है, माइक्रो एरोस्टेट आ जाता है। इस तरीके के काफ़ी सारे डिवाइसेस, इन सबको आपको याद रखने की ज़रूरत है नहीं। इफिशियंट और डेडिकेटेड कम्युनिकेशन नेटवर्क में देखिए क्या आ जाता है, फाइबर ऑप्टिकल केबल्स आ जाते हैं और आ जाते हैं और उसके बाद से सैटेलाइट कम्युनिकेशन, ये जो होता है डाटा ट्रांसमिट करने के लिए होता है, जो high tech surveillance and detection services के द्वारा जो डाटा कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद से ये जो होता है ये कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को भेज देता है डाटा। ये जो डाटा होता है ये सीनियर कमांडर्स को बताता है कि ग्राउंड पर क्या हो रहा है और इस तरीके से एक इंटरनेशनल बॉर्डर का कंपोजिट पिक्चर प्राप्त एक तरीके से प्रदान कराता है। डिटेक्शन का सिंपल मतलब हो गया कि लोकेशन को डिटेक्ट करके बताना, और जो आइडेंटिफिकेशन वर्ड का इस्तेमाल हुआ था उसका सिंपल मतलब हो गया कि वो चीज़ एक्चुअली में है क्या, वो उसमें लाइफ है या नॉन लिविंग थिंग है, एक्चुअली में वो है क्या, वो सारी चीज़ें बताना। तो ये एक्चुअली जो ये कैटेगराइजेशन ऑफ डिवाइसेस किया गया था उनमें काफ़ी सारे डिवाइसेस आते हैं अपने पर्पज़ को फुलफिल करने के लिए। तो इस तरीके से CIBMS काम करता है और आपको ये एग्ज़ाम के व्यू पॉइंट से पता होना चाहिए था। अब दोस्तों हम ये जानेंगे कि ये रिसेंटली न्यूज़ में क्यों था, यानी क्या क्या मॉडर्नाइजेशन इसमें हुए हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो दो इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं उसके हाई टेक सर्वाइलेंस सिस्टम के, उसी में ज़्यादा रिफॉर्म किया गया है। जो हमें रिस्पॉन्स और न्यूट्रलाइजेशन के काम को संभालना है उसके लिए हमें प्रॉपर BSF की ट्रेनिंग चाहिए। तो इन्हीं चीज़ों में रिफॉर्म हुआ है। और यहाँ पर क्या किया है, BSF ने कुछ अनस्पेसिफाइड नंबर, यानी ये नंबर किसी को पता नहीं है कि कितने इजरायली टेडर ड्रोन्स खरीदे हैं। यहाँ पर टेडर ड्रोन्स क्या होते हैं, वो ड्रोन्स होते हैं जो काफ़ी लॉन्ग लिविंग बैटरी होती है उनकी, और एक्चुअली वो पानी में या दूसरी जो हवा के हिसाब से उनमें खराबी नहीं आती, यानी हवा तेज चलेगी तब भी वो ख़राब नहीं होंगे और पानी वानी में डूब जाए तब भी वो ख़राब नहीं होंगे। तो इजरायली टेडर ड्रोन्स यही होते हैं, इनकी काफ़ी लाइफ लॉन्ग बैटरी होती है और एक तरीके से काफ़ी ये सुइटेबल होते हैं एरिया में सर्वाइलेंस के लिए। तो ये खरीदा गया है। और उसके बाद से BSF ने थर्मल इमेजर्स और non contact temperature measurement devices लगा दिए हैं। ये दोस्तों क्या काम करती है, ये किसी एक्चुअली थर्मल इमेजर्स के थ्रू किसी चीज़ का इमेज बनाने की कोशिश करती है, जिससे क्या होगा, यहाँ पर पीपल्स और एनिमल्स के एक्चुअली इमेजेस को तैयार किया जा सकता है। उसके अलावा अंडर वाटर सेंसर्स भी खरीदे गए हैं। ये अंडर वाटर सेंसर्स जो होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो BSF के आदमी बिना बोट के पेट्रोल नहीं कर सकते थे, उनकी अब ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये वाटर के अंदर ही ये सेंसर रहेंगे और अच्छे से काम करके बताएंगे कि किस तरीके का मूवमेंट हो रहा है। तो ये दो इम्पॉर्टेंट डिसीजन जो लिए गए हैं BSF के द्वारा, एक तरीके से थर्मल इमेज एम्प्लॉयड करने का, और BSF ने ये जो इजरायली टेरर ड्रोन्स खरीद के इसको लगा दिया है बॉर्डर पर, ये चीज़ करने के लिए, इसी वजह से ये न्यूज़ में था। तो अब आपने ये भी समझ लिया कि CIBMS जो है ये एक्चुअली में काम कैसे करता है और ये न्यूज़ में क्यों था, तो इन मॉडर्नाइजेशन की वजह से ये न्यूज़ में था। अब दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ये बता देता हूँ कि ये जो ड्रोन्स है जब एक्चुअली एयर में फ्लाई करेंगे तो ये एक तरीके से उनको आराम से दिख सकता है जो इलीगल माइग्रेंट्स होंगे या इंसर्जेंट्स होंगे। तो यहाँ पर उनको तो पता चल जाएगा कि ये ड्रोन्स है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों बीएसएफ ने कहा है कि उनको पता चल जाए तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्चुअली ये उनको मैसेज देने के लिए ही है कि आप इस एरिया में सर्वाइलेंस जो है और स्ट्रांग हो गई है, इसमें एंट्री ना करें। उसके बाद से दोस्तों ये इंपॉर्टेंट इसके मॉडर्नाइजेशन थे। अब दोस्तों हम ये देखते हैं कि CIBMS में कुछ इंपॉर्टेंट चैलेंजेस क्या क्या हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमें अपना रिस्पॉन्स और न्यूट्रलाइजेशन के काम को और स्ट्रॉन्ग करना है, तो उसी के रिगार्डिंग हमारे कुछ स्पेशल चैलेंजेस हैं। तो उसका तो ये आ जा रहा है कि हमारे पास well trained technical man power की अभी कमी है। रिपेयर और मेंटेनेंस जो है वो भी एक वाइटल एस्पेक्ट है। क्या होता है दोस्तों कि जो बीएसएफ में ये सारे डिवाइसेस इस्तेमाल करती है बीएसएफ, उनका रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का काम बहुत सारे बीएसएफ के जवानों को नहीं आता, तो ऐसे ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स की भी हमें ज़रूरत है। उसके अलावा दोस्तों जो बॉर्डर एरियाज में बेसिक एमेनिटीज़ होनी चाहिए, जैसे पावर सप्लाई की और बॉर्डर रोड की, वो भी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। तो इस वजह से क्या होगा दोस्तों, जब पावर सप्लाई नहीं होगी तो CIBMS जो है वो ठीक तरीके से काम नहीं कर पाएगा। और यहाँ पर इसीलिए हमें पावर सप्लाई का जो अभी भी ज़रूरत है, अभी भी हम वो नहीं कर पाए हैं, इस पर गवर्नमेंट को तुरंत फोकस करना चाहिए और इस काम को जल्द से जल्द ख़त्म करना चाहिए। उसके बाद से दोस्तों बॉर्डर रोड्स, यहाँ पर दोस्तों सपोज कीजिए कि CIBMS के कुछ डिवाइसेस हैं या सेंसर्स हैं किसी दूसरी जगह पड़े हुए हैं और उनमें एक तरीके से उनमें डिफ़ॉल्ट आ गया, किसी तरीके का उनमें फॉल्ट आ गया, यानी उनमें कुछ खराबी आ गई। तो अब दोस्तों उस खराबी को ठीक करने के लिए हमें उस डिवाइस तक पहुंचना होगा, लेकिन बॉर्डर एरियाज में ऐसे रोड्स ही नहीं है, तो उस जगह पर जाने में काफ़ी दिक्कत होगी, काफ़ी सारे सामान को उसको चेक करके वहाँ ठीक करने में ले जाने में इस तरीके की डिफ़िकल्टी आएगी। इस वजह से रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का काम जो होगा वो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को भी हमें एक्चुअली ख़त्म करने के लिए, इन सारे चैलेंजेस को भी करने के लिए बॉर्डर रोड की ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही साथ दोस्तों ये चीज़ देखी जाती है कि सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी और ह्यूमन एडेप्टिबिलिटी में कोरिलेशन है, यानी जब भी हम कोई नई टेक्नोलॉजी लेके आते हैं तो उसका कोई ना कोई उपाय जो होते हैं सामने वाले इंसर्जेंट्स ढूंढ ही लेते हैं। तो इस तरीके से उम्मीद है कि आगे ये इसके भी कुछ उपाय ढूंढ सकते हैं वो, लेकिन ये थोड़ा एक तरीके से दूर का चैलेंज है। अभी तक तो फिलहाल हमारी इससे सर्वाइलेंस सिस्टम जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ही होने वाली है। तो दोस्तों अब ये है हमारी इस वीडियो का एंड। I hope आपने ये lecture काफ़ी एंजॉय किया होगा। अगर ऐसा रियली है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और आप हमारे वीडियोस को लाइक करना और कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। Thanks to all of you for watching this video.